दोस्तों, suzlon energy लिमिटेड का शेयर जो है कभी चार सौ पचास रुपये का हुआ करता था, जो कि आज एक penny stock बन के रह गया है और तीन रुपये, महज तीन रुपये में ये स्टॉक आपको मिल जाता है। तो इस वीडियो में हम देखते हैं कि suzlon energy लिमिटेड की एक भारी गिरावट के पीछे क्या रीजंस हैं और इसके फंडामेंटल्स हम देखते हैं और ये बताने की कोशिश करूँगा इस वीडियो में कि फंडामेंटल्स के साथ साथ और भी क्या रीजंस हो सकते हैं एक कंपनी की बड़ी गिरावट के। तो जानने के लिए वीडियो पूरा देखिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने अपना यूट्यूब हिंदी में सेट कर रखा है तो सदस्यता ले पर क्लिक करें। तो फंडामेंटल्स पर नज़र डालने से पहले हम देख लेते हैं कि अगर एक साल पहले आपने इसमें निवेश किया होता तो ये तेरह रुपये का स्टॉक था, जो कि एक रिटेल निवेशक के लिए काफ़ी अट्रैक्ट करने वाला स्टॉक होता है। तो तेरह रुपये से गिरकर आज ये तीन रुपये पे आ चुका होता है। वहीं अगर आपने तीन साल पहले इसमें निवेश किया होता तो तीन साल पहले ये करीब इक्कीस रुपये पे हुआ करता था, जो कि आज फिर से तीन रुपये पे आ चुका है। पाँच साल पहले ये करीब चौंतीस रुपये पे हुआ करता था और मैक्सिमम इसका गया है चार सौ पचास रुपये के करीब। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी भारी आपको लॉस सहना पड़ता है। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं इसके फंडामेंटल्स कैसे हैं। तो हम देख सकते हैं कि जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है अट्ठारह सौ पैंतीस करोड़ का है। इसका बुक वैल्यू देखें तो माइनस पंद्रह रुपये है। इसका हम 52 वीक्स हाई लो देखें तो हमने अभी जैसे बात की तेरह रुपये था ये एक साल के पहले, आज के करीब ये तीन रुपये का, साढ़े तीन रुपये कह लीजिए। तो सेल्स ग्रोथ इसकी देखें तो माइनस में रही है, तीन साल और पाँच साल का नेगेटिव ट्रेंड इसका कंटिन्यूस रहा है, जहाँ पे तीन साल का माइनस पच्चीस परसेंट के करीब है, वहीं पाँच साल का माइनस पंद्रह परसेंट के करीब है। और इसका अर्निंग पर शेयर हम देखें तो अभी नेगेटिव माइनस तीन रुपये के करीब चल रहा है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स है पिछले साल का वो करीब 400 करोड़ रुपए नेगेटिव में था। प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है पिछले क्वार्टर का माइनस पचास करोड़ रुपए के करीब था। इसका जो नेट प्रॉफिट है ओवरऑल माइनस सत्रह सौ करोड़ है। इसका जो ई बी I T पिछले क्वार्टर का था वो माइनस तीन सौ तीन करोड़ का था। इसका जो डेप्ट है वही साहब वो ग्यारह हज़ार नौ सौ छियानवे मतलब बारह हज़ार करोड़ के रुपए के करीब इनका डेप्ट है। और इसमें सबसे बड़ी जो बात है वो प्रमोटर होल्डिंग्स की है। तो देखिए हम प्रमोटर होल्डिंग जो है ना के बराबर है, इसमें करीब उन्नीस पॉइंट सेवन नाइन परसेंट के करीब इसमें प्रमोटर्स अपने शेयर होल्ड करते हैं। तो ये जो फंडामेंटल्स हमें इशारा करते हैं कि इस कंपनी से हमें कितना दूर और दूर चले जाना चाहिए, इसमें बिल्कुल से निवेश नहीं करना चाहिए। हालांकि देखा जाए तो ये पिछले दो सालों में प्रॉफिटेबल रहा था, जहां पे हम देख सकते हैं कि मार्च 2016 और मार्च 2017 में इसे करीब पाँच सौ तिरासी और आठ सौ सत्तावन करोड़ रुपए का इसको नेट प्रॉफिट हुआ था। लेकिन ये फिर से वही ट्रेंड, नेगेटिव ट्रेंड 2018 और 2019 में चालू है।
तो इस कंपनी में निवेश करने के दो बड़े कारण जो मुझे लगते हैं वो ये है कि एक तो प्रमोटर होल्डिंग ना के बराबर है और दूसरा जो इसका डेप्ट है वो बहुत ही ज़्यादा है। इस कंपनी के मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से अगर हम देखें तो ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार करोड़ का डेप्ट जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा है। हालांकि इन्होंने डेप्ट अपना काफ़ी कम किया है पिछले कुछ सालों में, लेकिन अभी भी देखा जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा है। तो मुझे सुजलॉन के फेलियर के पीछे एक बड़ा कारण क्या लगता है कि ये मार्केट के साथ खुद को इवॉल्व नहीं कर पाए। ये एक ही प्रोडक्ट के साथ आए थे मार्केट में और उसी प्रोडक्ट में इनको एक्सेल करना चाहिए था और वो भी नहीं कर पाए ये। और प्रमोटर्स धीरे धीरे यहाँ से खिसकते चले गए और उन्होंने अपना सारा निवेश जो है धीरे धीरे प्लेस कर लिया है। और देखा जाए तो इंडियन गवर्नमेंट काफ़ी कुछ कर रही है रिन्यूएबल energy के क्षेत्र में और आने वाले समय में काफ़ी कुछ देखने को मिल सकता है, भारी निवेश हमें देखने को मिल सकता है। लेकिन सुजलॉन में देखा जाए तो एक तरह से पीछे हो चुका है। और जहाँ पे हम देख सकते हैं कि गुजरात इंडस्ट्रीज़ पावर जो है, आइनॉक्स विंड है, यहीं पे के के की भी एग्रो पावर्स है, तो इस तरह की कंपनीज़ ने अपना कब्जा कर लिया है और सुजलॉन के लिए काफ़ी मुश्किलें आने वाली आने वाले समय में। तो जाते जाते मेरा ये सुझाव रहेगा आप लोगों को कि अगर आप लोगों ने इसमें निवेश किया है तो मैं कहूँगा कि एग्ज़िट मत करिए, उसको रहने दीजिए। आप ये सोचिए कि भाई आपने कुछ कपड़े खरीद रखे थे, जीन्स ले रखी थी, वो फट गई आपकी, और किसने देखा आने वाले समय में कुछ भी हो सकता है। तो इसका जो सेल्स टर्नओवर है वो छः हज़ार एक सौ छियासठ करोड़ रुपए के करीब है, जो कि छोटी बात नहीं है। तो आज की वीडियो में इतना ही, और अगर इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, और अगर आप अपना यूट्यूब हिंदी में चलाते हैं तो सदस्य ताले पर क्लिक ज़रूर करें।